क्या आप एक ऐसे नवोन्वेषी पक्ष की तलाश में हैं जिसमें प्रभावशाली कमाई की क्षमता और न्यूनतम प्रतिस्पर्धा हो? मैं एक ऐसे अवसर का खुलासा करने जा रहा हूं जो $120,000 से अधिक उत्पन्न कर रहा है और व्यावहारिक रूप से शून्य प्रतिस्पर्धा है। हां, तुमने मुझे ठीक सुना। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि आप एआई की शक्ति के साथ एक समान पक्ष को कैसे शुरू कर सकते हैं। ये देखने के लिए तैयार हो जाइए कि एआई आपके बिजनेस गेम को कैसे एक नए स्तर पर ले जा सकता है। विचार निर्माण से लेकर शानदार डिजाइन तक सब कुछ एआई द्वारा नियंत्रित किया जाता है। यह एक आभा तो आइए सीधे आगे बढ़ें और प्रिंट करने योग्य फ्लैश कार्ड की अद्भुत दुनिया का पता लगाएं। वह उत्पाद जो धूम मचा रहा है और प्रभावशाली मुनाफा कमा रहा है, वह कोई और नहीं बल्कि प्रिंट करने योग्य फ्लैश कार्ड हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि फ्लैश कार्ड में बड़ी बात क्या है, है ना? खैर मेरे दोस्त, फ्लैश कार्ड एक शानदार शिक्षण उपकरण है जो शब्दों के साथ छवियों का मिलान करता है, जिससे सीखना आकर्षक और प्रभावी हो जाता है। जब आप Etsy और ईबे जैसे प्लेटफॉर्म तलाशते हैं तो आप प्रिंट करने योग्य फ्लैश कार्ड की भारी मांग देखेंगे। लेकिन यहाँ किकर है, लगभग कोई प्रतिस्पर्धा नहीं है। और जब गूगल रुझान लगातार ऊपर की ओर रुझान दिखाता है तो यह एक स्पष्ट संकेत है कि इसमें गोता लगाने का यह सही समय है। और आज मैं राज्य खोल रहा हूं और मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि एआई की शक्ति का उपयोग कैसे करें, इस संपन्न बाजार का लाभ उठाएं। आएं शुरू करें। ठीक है, चलिए काम पर आते हैं। आप एक विचार से पैसा कमाने वाले फ्लैश कार्ड तक कैसे जाते हैं? खैर, आप दो रास्ते अपना सकते हैं। सबसे पहले आप Etsy जैसे प्लेटफॉर्म पर अपने प्रतिस्पर्धियों का मैन्युअल रूप से अध्ययन कर सकते हैं। उनकी लिस्टिंग, छवियों, उत्पाद विवरण और ग्राहक समीक्षाओं का विश्लेषण करें। इससे आपको ये जानकारी मिलेगी कि क्या काम कर रहा है और क्या नहीं। इस ज्ञान से लैस होकर आप कुछ और भी बेहतर बना सकते हैं जो भीड़ में अलग दिखे। दूसरी विधि जो मेरी पसंदीदा है, विचार निर्माण को स्वचालित करने के लिए chatgpt का उपयोग करें। उदाहरण के लिए, मैंने chatgpt से बच्चों के लिए जानवरों के क्षेत्र में 10 फ्लैश कार्ड विचार प्रदान करने का अनुरोध किया। chatgpt ने निर्देशों के साथ हमारे लिए 10 विचार उपलब्ध कराए हैं। वह तो कमाल है। जानवरों के नाम, छोटे जानवर या जानवरों की आवाज मेरे विषय हो सकते हैं। बस एक विषय को कॉपी करें और अगले प्रॉम्प्ट के रूप में पेस्ट करें। chatgpt आपको अगले चरण में शिफ्ट की विस्तृत जानकारी देगा। हमने अपने विषय चुन लिए हैं, अब हम चित्र बनाएंगे। ऐसा करने के लिए मैं लियोनार्डो का उपयोग करूंगा, सी बिजनेस पार्टनर होने जैसा है जो हमेशा आपका समर्थन करता है, जैसा कि यह अब तक मुफ्त है।
यदि आपके पास मध्य यात्रा सदस्यता है तो यह बहुत अच्छा होगा। लियोनार्डो में आने के बाद एक विशेष रूप से प्रदर्शित मॉडल के रूप में 3D एनिमेशन शैली का चयन करें, क्योंकि यह मोबाइल फोनों की शैली की छवि बनाएगा जो बच्चों के लिए सबसे अच्छा विकल्प है। फिर टेक्स्ट प्रॉम्प्ट डालें। मैं एक आराध्य बिल्ली का उपयोग कर रहा हूं और इसकी चंचल शिशु बिल्ली एक प्राचीन सफेद पृष्ठभूमि पर एक साथ खड़ी है। मैंने एक ठोस सफेद पृष्ठभूमि का उपयोग किया क्योंकि हमें पृष्ठभूमि को हटाने की आवश्यकता है और यह हमें पत्र देने में मदद करेगा। पहली छवि बनाने के बाद अन्य चित्र उत्पन्न करें। ठीक है, हमारे चित्र तैयार हैं। अब हम इन चित्रों के साथ प्रिंट करने योग्य फ्लैश कार्ड बनाएंगे। ऐसा करने के लिए मैं canva का उपयोग करूंगा। canva आने के बाद प्रिंट करने योग्य फ्लैश कार्ड की खोज करें। आपको बड़ी संख्या में फ्लैश कार्ड डिजाइन मिलेंगे। एक फ्लैश कार्ड टेम्पलेट का चयन करें जो आपके विषय के लिए सबसे उपयुक्त है। अब कस्टमाइज पर क्लिक करें। यह हमारा संपादक पृष्ठ है। हम अपने चित्र जोड़ेंगे। पहले ऐसा करने के लिए हमें अपना चित्र canva पर अपलोड करना होगा। बस अपनी छवियों को खींचें और छोड़ें। अब मौजूदा ग्राफिक्स या चित्र हटाएं। उसके बाद अपनी पहली छवि आयात करें। अब हमें पृष्ठभूमि को हटाना होगा। यदि आपके पास canva प्रो खाता है तो आप और फिर टेक्स्ट बदलें। चित्र में जानवर का नाम दर्ज करें। दूसरी छवि के साथ भी ऐसा ही करें। पहला पेज पूरा करने के बाद दूसरे पेज पर आएं और यही प्रक्रिया दोहराएं। अपने अंतिम चित्रण तक इसे बार बार करें। एडिटिंग पूरी करने के बाद यहां से शेयर बटन पर क्लिक करें। अब डाउनलोड पर क्लिक करें और पीडीएफ प्रिंट चुनें। ठीक है, हमारा फ्लैश कार्ड अब तैयार है। अब हम इस फ्लैश कार्ड के अन्य दो अलग अलग संस्करण बनाएंगे। पहला केवल चित्रों के साथ है और दूसरा केवल नामों के साथ है। ऐसा करने के बाद फाइल को पहले की तरह डाउनलोड करें। अब हम इन तीन पीडीएफ फाइलों को एक पीडीएफ फाइल में जोड़ देंगे। ऐसा करने के लिए canva होम पेज पर जाएं और फिर अपलोड पर क्लिक करें और तीनों पीडीएफ फाइलों को चुनें। फाइल अपलोड करने के बाद सबसे पहले पीडीएफ का चयन करें, यानी जिसमें इमेज और नाम दोनों हों। अंतिम पेज पर जाएं और नया पेज बनाने के लिए ऐड पेज पर क्लिक करें। अब यहां प्रोजेक्ट बटन पर क्लिक करें और फिर पीडीएफ फाइल को चुनें जिसमें बिना नाम के केवल इमेज है। अब पहली इमेज जोड़ें और फिर दोबारा एक नया पेज बनाएं और दूसरी इमेज जोड़ें। इस प्रकार अंतिम पीडीएफ फाइल के सभी पेज जोड़ें। ठीक है, हमारा कार्य अब पूरा हो गया है, लेकिन हम कुछ और जोड़ेंगे। अपने प्रतिस्पर्धियों से आगे रहने के लिए हम कुछ रंगीन पन्ने जोड़ेंगे। तब ग्राहक अधिक आकर्षित होंगे क्योंकि हम कुछ अतिरिक्त लाभ दे रहे हैं। मैंने कुछ रंगीन किताबों की छवियां तैयार की हैं। अब मैं उन्हें हमारी पीडीएफ में जोड़ूंगा। ठीक है, हमारा डिजाइन अब तैयार है। चलिए फाइल को पीडीएफ प्रिंट फॉर्मेट में डाउनलोड करें। आइए देखें, यह कैसा दिख रहा है? फ्लैश कार्ड बनाने के बाद आपका अगला कदम इसे Amazon KDP या Etsy पर प्रकाशित करना है। आपकी नई यात्रा के लिए शुभकामनाएं। ठीक है दोस्तों, मैं अब अपना वीडियो समाप्त करूंगा। इससे पहले मुझे एआई के साथ फ्लैश कार्ड बनाने के आपके अनुभव के बारे में सुनना अच्छा लगेगा। अपने विचार और परिणाम नीचे टिप्पणी अनुभाग में साझा करें। अगर यह वीडियो आपको मददगार लगा तो इसे लाइक करना न भूलें और इस तरह के और भी अद्भुत ट्यूटोरियल के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए और अगली बार तक बनाते रहने के लिए आपका।